यहाँ पर एक बालकनी मिल जाती है। और ये देखिए रूम से आउटडोर अटैच यहाँ पर एक स्लैब है। रूम के बगल में ही है बाथरूम। ये बेड है हम लोग का। मेरे दोस्तों को नहीं पता कि मैं एक ब्लॉगर हूँ। हमारी इंजीनियरिंग की गाइड। ये है मेरा सेटअप। एक अटैच किचन है, एक एचपी, दूसरा एसर और तीसरा भी एसर। इतना चीप वन आर के मिलना मुश्किल है। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों अभी मैं हूँ uttarpradesh के noida शहर में और मैं अभी हूँ noida sector 12 में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा अपने दोस्त का रूम। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक बालकनी मिल जाती है। तो ये देखिए कितना बड़ा है यहाँ पर। तो शाम के वक्त में हम लोग यहाँ पर बैठकर मटर गश्ती करते हैं और मस्ती नाश्ता वगैरह यहीं पे करते हैं दोस्तों। तो आपको और दिखाता हूँ। और ये देखिए रूम से आउटडोर अटैच यहाँ पर एक स्लैब है और इसके नीचे जूते वगैरह रखते हैं हम लोग। और आपको दिखाते हैं रूम। तो चलिए दोस्तों एंट्री करते हैं रूम में। उससे पहले रूम के बगल में ही है बाथरूम। तो चलिए बाथरूम देखते हैं, लेकिन ना ही देखे तो बेहतर होगा। तो फिर भी ये देख लीजिए दोस्तों, कुछ इस तरह का बाथरूम है यहाँ पर। और अब हम लोग रूम में एंट्री करेंगे। तो देखिए दोस्तों एंट्री करते ही यहाँ पर पानी का गैलन है। तो ये देखिए दोस्तों, और आगे बढ़ते हैं। तो ये देख रहे हैं आप लोग, ये बेड है हम लोग का। इस पे हम लोग तीन बंदे सोते हैं। तो अभी दो बंदे बाहर गए हुए हैं, तो मैं वीडियो शूट कर ले रहा हूँ जल्दी जल्दी, क्योंकि मेरे दोस्तों को नहीं पता कि मैं एक ब्लॉगर हूँ। अगर वो जान लेंगे तो थोड़ी खिंचाई होगी। तो चलिए और दिखाते हैं कि हमारे रूम में क्या-क्या है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी इंजीनियरिंग की गाइड। तो इस गाइड को पढ़ के हम अपना सेमेस्टर पेपर देते हैं। और देखिए दोस्तों यहाँ पर कुछ कॉपी और नोट्स वगैरह रखे हुए हैं। और ये देखिए ये एसर का लैपटॉप, और यहाँ पर बैग, ये कंबल, और ये देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारे कपड़े। और दिखाता हूँ क्या है। तो ये देखिए दोस्तों ये है मेरा सेटअप। यहाँ पर बैठकर मैं अपनी वीडियो एडिट वगैरह करता हूँ और इस कॉपी में शॉर्ट्स की स्क्रिप्ट वगैरह लिखता हूँ। और ये देखिए हमारा लैपटॉप, इस पर मैं एडिट वगैरह करता हूँ दोस्तों। और ये माउस देखिए, फ्लिपकार्ट से मैंने ये माउस लिया है। और चलिए और कुछ दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर एक छोटा सा मिरर है जिस पे तीन बंदे अपना फैशन करते हैं। और इसके बगल में एक अटैच किचन है। तो ये देखिए दोस्तों हमारा किचन का कंडीशन कुछ इस तरह का है। यहाँ पर देखिए सफाई भी थोड़ी बहुत है और खाना वगैरह भी है थोड़ी सी। तो यहाँ पर देखिए इसमें दाल है हमारी काली सी, और ऊपर वाले रैक में मसाले वगैरह, और देखिए ऑयल वगैरह भी है। वहाँ पर देखिए दोस्तों ये घी है हमारे पास, देसी घी हमने घर से लाया है। और देखते हैं कि और क्या है। तो इधर में देखिए दोस्तों ये एचपी का लैपटॉप है। तो तीन बंदे हैं तो तीन लैपटॉप, एक एचपी।
दूसरा एसर और तीसरा भी एसर। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारा कुछ सामान वगैरह है, लगेज वगैरह। तो चलिए अब मैं बताता हूँ इस रूम का रेंट कितना है और हम तीनों को कितना पड़ रहा है पर हेड। तो आपको सुन के सच में शौक लगेगा कि इस रूम का हम लोग पे कर रहे हैं ओनली फोर्टी फोर हंड्रेड, मतलब कि चवालीस सौ रुपये में ये रूम, ये बालकनी, वो टॉयलेट और वो अटैच किचन हमें मिल रहा है। इतना चीप वन आर के मिलना मुश्किल है noida में। तो हम इस रूम को कभी छोड़ने वाले नहीं हैं जब तक हम यहाँ से परमानेंटली जाने के लिए कहीं फिक्स ना हो जाए। और जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पर तीन बंदे सोते हैं और पढ़ते हैं, तो मुझे यहाँ पर थोड़ी सी डिस्टर्बेंस होती है अपनी वीडियो एडिट वगैरह करने में। तो मैं इसमें कुछ जुगाड़ लगा रहा हूँ। अगर आप लोगों को कुछ समझ आ रहा है ये स्पेस देखकर तो आप लोग बताइए कि मैं अपना ब्लॉगिंग सेटअप या फिर एडिटिंग करने के लिए स्पेस कहाँ पर लूँ और कहाँ बनाऊँ। इतने कम स्पेस में मुझे थोड़ी सी कंजस्टेड लगती है। तो चलिए दोस्तों, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। वैसे मैं अगले वीडियो में आप लोग को बताऊंगा अपना ब्लॉगिंग या फिर एडिटिंग सेटअप जो भी है, जहां पर भी करके मैं पूरे अच्छे तरह से करके आप लोग को दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को दोस्तों यहीं पर पॉज करते हैं, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।